कि कि आम कोबी का सब्सक्राइब को दिखा दिखाते दिखे मैंने करें कहले हैं फुल गौबी और एक सिम्रा मेर्ज इसुटे च्टाइब करेंगे आलू चलिएिसको इस एक करके काट के आपको दिखाते हैं कि मैंने सारी फुर्गों भी को कट करके इसको अच्छी तरह सुवास कर चुकी हो और इसमें देखिए सीमला मिर्ची भी छोटे-चोटे में पीसिस में कट चुकी हूँ अब हम अपनी गर्म हो चुकिया इसमें अब हम ऑल डालते हैं इसको अच्छी तरह से गर्म होने के बाद इसमें हम राही डालेंगे है यह था कि हमारे तेल है जो अच्छी तरा से गश्रम हो गया थे इस में कितनी सी दाल चुके हैं अब इसको दब तक पूरी अच्छी से चिटक जा जाए उसके बाद हम अपनी कट हुई इसमें सब्जी डालेंगे कि अबिए देखिया तेल हो पुड़ी तरह से गर्म के में राई है जो अच्छी तरह से चकत गए है उसमें हम दिखी कटे हुई सब्जी जाना है बाई हमारी तेल हे जो बाहर ने उड़ेगा है अब इसमें एक त्टीवी आलू एड कर देखें आलू एड करने बारी स्वाफ्टी करते हैं जब तक यह मेरे ब्राउन कर ना आ जाए इसमें मेरे सब्दी एक तरह से जूँद गही है अब इसमें मसाला एड करते हैं कि अब जाले पॉलर डाले हम इसको चीटरा से चुलाएं यह दिके मेरे मसाला पहले से पीशा हुआ था इसमें अब अब जीरा अधरक लसुन मीर्च का पेष्ट तारा मेरे डीडी है इसमें डाल देते हैं इसमें एक तमाटर कुछी ही एड़ा अब इसमें हम स्वाद अनुतार नमक डाल देते हैं अब इसको अच्छी तरह से चलाते रहे जब तक इसका तेल ना मेरा दिखने लगे मसाला को इसमें हल्गा सा पानी एड किये हैं करीबन अदा ग्लास अब इसको अच्छी तरह से पकने देते इसको डाहक करके छोड़ देते ताकि हमारी सब्जी है जो अच्छी तरह से बॉल हो जाएं कि यह देखे हमारी सब्जी के रेडियो चुकी है क्योंकि अब इसमें पानी अगने के इसको दीमी आज में डफ करके इसको अब करके बनाएं यह बिना पानी का मेरा दिखे अच्छी तरह से बन गए देखे मेरी फूल गूबी की सब्जी बनके रेडिये हैं आप इसको हम रोची चावां धाल के साथ खार करते हैं इसको हम आपको खाके खाने के बाद बताते हैं कैसा लगा अजया बनाएं आपको खार करते हैं